Hey everyone, welcome to my channel Chinu vlogz और मैं हूँ चीनू, जो कि आपका इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप पीछे देख चुके हैं, चारों तरफ सामान ही सामान है, क्योंकि हमारे घर की छत से पानी टपक रहा था तो हम इसकी टीन नहीं होती है उससे बदल रहे हैं। तो चारों तरफ थोड़ा मैस सब ही दिखेगा, मैस सब लकड़ियाँ सब कुछ ही दिखेगा। वैसे मैं अभी आपको दिखाती हूँ अपने घर की छत, जो कि नया वाला डिज़ाइन हम डाल रहे हैं टीन के ऊपर और चारों तरफ। वैसे ये जो आपको ऊपर दिख रहा है ना, यहाँ पर भी अभी सीलिंग होने को है, क्योंकि जब हमने घर को बनवाने का फिर से काम शुरू करा तो इतनी ज़्यादा बारिश हुई कि पूछो मत। एक दिन तो पूरी बारिश ऐसे टप टप करके नीचे गिर गई, पूरे फ्लोर बहुत ही ज़्यादा बारिश से भीग गए। अच्छा है कि हमारे पास टू फ्लोर है तो हम नीचे रहते थे और ऊपर वाले फ्लोर का हमने जितना सामान होता था वो एक कमरे में इकट्ठा कर लिया है। फिर उसके बाद ऊपर हम बिछा देते थे ताकि बारिश इस पर ना गिरे। अभी मैं आपको दिखा रही अपने घर की छत वाला काम। अभी हमारे घर की छत पर जो टीनें हैं आधे से ज़्यादा लग चुकी है और थोड़ा सा काम अभी बाकी रह गया, थोड़ा किया बहुत ज़्यादा है, अभी सीलिंग भी होना बाकी है। जो आपको इधर दिख रहा है यहाँ पर लगेगा झूला, तो झूला झूलने में बड़ा ही मज़ा आएगा। और देखिए आज का मौसम, धूप एकदम कड़कदार है, बहुत ही ज़्यादा वाली। वैसे यहाँ वाला काम तो हो गया ऊपर वाला और सीलिंग बाकी है। अभी मैं आपको ले जाने वाली हूँ अपने टमाटर के खेत में, जो कि हमने लगाए हुए थे काफ़ी टाइम पहले। अब इनमें बहुत ही अच्छे गोल गोल टमाटर आ गए हैं। देखते हैं जब हमने कोई चीज़ खुद करी होती है और वो ग्रो होती है तो उसे देखने में इतना ज़्यादा मज़ा आता है कि पूछो मत। साथ ही हमने साइड साइड में ककड़ी के बीज भी डाले थे, जिसमें क्यूट क्यूट सी ककड़ी लग गई है कल। इन्हें देखकर मेरी मेरे मन को इतना ज़्यादा सुकून मिलता है कि पूछो मत। अब मैं आपको ले आई हूँ अपने नीचे वाले किचन गार्डन में, जहाँ पर हमने अनेक प्रकार की सब्जियाँ, साग सब्जियाँ उगाई है। ये मैं दिखा रही हूँ, ये अनियन के फ्लावर, इन्हीं से अनियन का बीज बनता है। फिर मैं आपको दिखाती हूँ अपना पुदीना, जो कि बहुत ही ज़्यादा हरा भरा हो गया है गर्मी के मौसम से। इस पुदीने से हम एकदम फ्रेश फ्रेश चटनी भी बनाते हैं, जो कि खाने में बड़ी स्वाद होती है। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपनी छोटी सी शिमला मिर्च, जो कि क्यूट सी लगी है। ऐसी देखने में इतनी ज़्यादा मस्त सुंदर लगती है कि पूछो मत। टमाटर तो हमने इस बार इतने ज़्यादा उगाए हैं कि पूछो मत, जहाँ देखो टमाटर ही टमाटर। अभी कुछ टमाटर तो पकने भी लग चुके हैं।
थोड़े थोड़े हरी मिर्ची के पौधे भी हमने साथ में लगा दिए ताकि खाने में हम खाने के लिए जल्दी मिल सके। बाकी हरी मिर्ची की रोपाई तो बाकी है। अब मैं फिर से आपको टमाटर दिखा रही हूँ। ये तो हमने काफ़ी टाइम पहले ग्रो करे थे और ये पकना शुरू भी हो गए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपने भिंडी वाला खेत, जिसमें हमने तीन बार भिंडी को उगा दिया है, पर कीड़े खा ले रहे हैं तो ये थोड़ी सी बड़ी होती है और इन्हें कीड़े खा जाते हैं। अब फिर से उगाई है तो पैदा तो हो गया, अब देखते हैं कि कब तक बड़ी हो जाएगी। अब मैं आपको दिखा दी अपने बैंगन वाला खेत, जिसमें बड़े बड़े बैंगन आ चुके हैं अभी, बल्कि harvesting के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अभी हमारे खेत में फ्रेंच बीन की सब्ज़ी भी लग चुकी है। वैसे हम इसे अपनी देसी भाषा में फ्रेश बीन बोलते हैं, जो कि रेडी हो चुकी है। आपको मेरा ये छोटा सा मिनी किचन gardentour कैसा लगा है वीडियो में बताइएगा। ज़रूर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक।